देखिए, अगर आप VN app से अपना वीडियो एडिटिंग करना चाहते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि VN app में जो वीडियो क्रॉप किया जाता है वो कैसे किया जाता है। वही हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि अगर आप VN application से अपना वीडियो एडिटिंग करते हैं तो आपको VN application में वीडियो को क्रॉप कैसे करना है, वही हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। तो चलिए हम ज़्यादा देरी ना करते हुए मोबाइल के स्क्रीन पर लेकर चलते हैं और आपको बता देते हैं कि VN application से वीडियो को क्रॉप कैसे करना है। देखिए, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में VN application open कर लेना है। तो ये हमारे फ़ोन में VN है, यहाँ से हम एक बार इसको ओपन कर लेते हैं। और जैसे आप VN app open करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे एक प्लस वाला ऑप्शन दिखाई देगा। इस प्लस वाले ऑप्शन पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। और जैसे आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट का एक ऑप्शन दिखाई देगा। न्यू प्रोजेक्ट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। और जैसे आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे ऑल वाले पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे ऑल है ना, इस ऑल वाले पे क्लिक कर लेना है। और आपको जो भी फाइल में आपका वीडियो है उस फाइल को चॉइस कर लीजिए और आप अपना यहाँ पे वीडियो चुन लीजिए, जो भी वीडियो को आप क्रॉप करना चाहते हैं। तो एक वीडियो को हम यहाँ पे चुन लेते हैं। तो देखिए, ये वीडियो है, इस वीडियो के ऊपर हमने क्लिक कर दिया। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट का एक ऑप्शन है, ये नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। और जैसे आप नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आपका वीडियो कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। देखिए, वीडियो क्रॉप करने का एक तरीका तो ये भी है, जैसे कि यहाँ पे जो लेयर है, इस लेयर वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। ये जो लेयर है ना, आपको सही से देख लेना है। ये वीडियो का जो लेयर है इस पर आपको क्लिक कर देना है। और यहाँ पे दोनों उंगली से पकड़ के आपको अपने वीडियो को जितना जूम करना है वैसे आप जूम करके आप इसको जो है क्रॉप कर सकते हैं। और दूसरा तरीका हम आपको बता देते हैं, इसको हम यहाँ पे बैक कर देते हैं। देख लीजिए, दूसरा तरीका जो है ओरिजिनल तरीका क्रॉप करने का, उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको ढेर सारा ऑप्शन दिखाई देगा। ये ढेर सारा ऑप्शन है, आपको इसको ऐसे घसकाना है, ऐसे घसकाना है। और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा क्रॉप का ऑप्शन। यहाँ पे क्रॉप वाला एक ऑप्शन है, इसी के ऊपर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। और जैसे आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको अपना साइज सेलेक्ट करने के लिए ऑप्शन आ जाएगा। जो भी साइज में आप रखना चाहते हैं अपने वीडियो को आप यहाँ से रख सकते हैं। नहीं तो आपको अगर क्रॉप करना है तो क्रॉप करने के लिए यहाँ पे आपको एक कोना पे टच करना है। एक कोना है, चारों कोना, आपको कोना पे यहाँ पे एक कोना पे जो है ना टच करने का ऑप्शन यहाँ पे आपको दिख रहा है चारों कोना पे। तो जिधर से भी आपको क्रॉप करना है उसको आप यहाँ से ऐसे कम ज़्यादा आप कर सकते हैं अपने हिसाब से। तो यहाँ पे आपको जहाँ जहाँ भी क्रॉप करना है ना उस हिसाब से आप क्रॉप कर लीजिए। और उसके बाद यहाँ पे आपको सही के टिक पे आपको क्लिक कर देना है। सही के टिक पे क्लिक करने के बाद आपका वीडियो जो है कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। और यहाँ पे क्रॉप वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे आपको सोलह पॉइंट नाइन है, ये जो सोलह पॉइंट नाइन है यूट्यूब के लिए, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे कि हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं, अगर आप यूट्यूब के लिए वीडियो बनाते हैं तो इस प्रकार से आप जो है क्रॉप कर दीजिए अपने वीडियो को। और आपका जो है सोलह पॉइंट नाइन में आपका वीडियो आ जाएगा। और अगर आपका वीडियो क्रॉप हो जाएगा उसके बाद आपको यहाँ पे एक शेयर का ऑप्शन दिखाई देगा, यानी कि आपको वीडियो एक्सपोर्ट करने का, इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पे एक्सपोर्ट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो आपका वीडियो जो है VN app में एक्सपोर्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। तो कुछ इसी प्रकार से आप अपने VN app में अपने वीडियो को क्रॉप कर सकते हैं। सो आई होप कि यह वीडियो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी तरह का वीडियो आपको आगे इस चैनल पे देखने को मिलेगा। बस मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।